हेलो फैमिली, नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हो गई है आप सबकी फ्रेंड रेशु, और आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है आप सबके लिए, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपकी कुछ गलतियों की वजह से गर्भ में बच्चा गंदा पानी पी जाता है, जिस वजह से बच्चे की जान पर तो आ ही जाता है, साथ में डिलीवरी में भी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन आ जाते हैं, सिजेरियन डिलीवरी के चांसेस बन जाते हैं। तो वो ऐसी कौन सी गलतियां हैं, कब गर्भ में बच्चा गंदा पानी पीता है, आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, सारी चीज़ों के बारे में आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आपको ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना चाहिए। ये वीडियो आपकी प्रेगनेंसी और आपकी डिलीवरी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साथ में आपके बच्चे की हेल्थ के लिए भी। तो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे मेरी हमेशा की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट होती है कि आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी है उसको दबा के ऑल पर क्लिक ज़रूर करें। इससे आपको टाइम टाइम पर जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी उसके नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप डेली इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियो देखते रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। गंदा पानी होता कब है? गंदा पानी होता है फ्रेंड्स, जैसे कि बच्चा अगर गर्भ में पॉटी कर दे और वही पानी बच्चा पी जाए, क्योंकि बच्चा पूरे नौ महीने यही करता है। जो बच्चे के चारों तरफ पानी होता है, जिसे एमनियोटिक फ्लूइड बोला जाता है, उसको बच्चा पूरे नौ महीने तक निगलता है और सुसु के जरिए बाहर निकालता है। ये प्रोसेस ना पूरे नौ महीने तक ही चलता रहता है। अब अगर उसमें बच्चा पॉटी कर देता है और उसको निगल जाता है तो फिर दिक्कत वाली बात होती है, बच्चे को इन्फेक्शन हो जाता है, बच्चे की हार्ट बीट रुक सकती है, बच्चे की हार्ट बीट स्लो हो सकती है, ये दिक्कतें होने लगती हैं। इसलिए आपने देखा होगा बहुत से केसेस में कि इमरजेंसी में डॉक्टर सी सेक्शन डिलीवरी कर देते हैं, जिससे कि बच्चे को बचाया जा सके। तो फ्रेंड्स, कुछ ऐसी बातें हैं, कुछ ऐसी सावधानियां हैं जो आपको इन चीजों से बचा सकती हैं कि आपके साथ ऐसा ना हो। तो फ्रेंड, मोस्टली ये जो दिक्कत होती है वो अड़तीसवें हफ्ते से चालीसवें हफ्ते के बीच होती है, जब आपका लेबर पेन आने का समय रहता है, क्योंकि इस टाइम बच्चा पूरे तरीके से डेवलप हो जाता है। बच्चे का गर्भ में वजन, पूरे शारीरिक अंग, सारी एक्टिविटी, सारे बच्चे के ऑर्गन, सब कुछ वर्क करने लगते हैं, जिस वजह से इन हफ्तों में ज़्यादा चांसेस होते हैं कि बच्चा गर्भ में पॉटी ना कर दे। गर्भ में बच्चे की पॉटी करने का एक रीज़न तो ये होता है कि अगर गर्भ में आपके पानी की कमी है, बहुत सी ऐसी महिलाएं होंगी प्रेगनेंसी में जिनके गर्भ में पानी की कमी होती है, मतलब कि अल्ट्रासाउंड में अगर आपका एएफआई लेवल डाउन है, सही नहीं है, डॉक्टर ने आपको बताया है कि आपके गर्भ में पानी की कमी है, तो ऐसे में ज़्यादा चांसेस होते हैं कि कहीं गर्भ में बच्चा पॉटी ना कर दे लास्ट टाइम पे। तो आप ऐसे में क्या करें कि अगर डॉक्टर ने आपको बताया है कि पानी की कमी है तो डॉक्टर से आप टाइम टू टाइम चेकअप कराते रहें, डॉक्टर से मिलते रहें।
और कुछ ऐसे संकेत हैं जिनको भी देखते रहें अपनी बॉडी में, वो संकेत मैं आपको आगे बताऊंगी। दूसरा इसका रीजन होता है अगर आपका प्लेसेंटा ठीक तरीके से वर्क नहीं कर रहा है, प्लेसेंटा में कोई प्रॉब्लम है, प्लेसेंटा बच्चे तक सही तरीके से न्यूट्रिशन वगैरह नहीं पहुंचा पा रहा है, ऑक्सीजन नहीं पहुंचा पा रहा है, ब्लड सप्लाई नहीं पहुंचा पा रहा है, तो अगर डॉक्टर ने बताया है कि आपके प्लेसेंटा में प्रॉब्लम है, प्लेसेंटा जैसे कि पानी की कमी जब होती है तो प्लेसेंटा में भी प्रॉब्लम आ जाती है, प्लेसेंटा सिकुड़ने लगता है, तो आपको ऐसी कंडीशन में अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए और टाइम टाइम डॉक्टर को दिखाते रहना चाहिए। तीसरा रीजन होता है अगर आपको प्रेगनेंसी में बहुत फीवर रहता है, तेज फीवर रहता है, तो इस कंडीशन में भी चांसेस होते हैं लास्ट के महीने में कि बच्चा गर्भ में पॉटी ना कर दे। तो जब भी आपको लगे कि तेज फीवर है आपको, तो आप घर में बैठ के खुद डॉक्टर ना बने, आप डॉक्टर को जाके दिखाएं, ठीक है। डॉक्टर जो मेडिसिन देगी आप वही लें, अपने आप से कोई भी मेडिसिन ना लें। चौथा रीजन होता है इन्फेक्शन। अगर आपको प्रेगनेंसी में इन्फेक्शन है, वेजाइनल इन्फेक्शन, यूटीआई इन्फेक्शन वगैरह है, तो इस टाइम भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसके बाद अगर आप अपनी प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेती हैं, जैसे कि कई महिलाओं को डिलीवरी के दर्द को लेके पहले से ही चिंता होने लगती है, पहले से ही उनको स्ट्रेस होने लगता है। होती हैं कुछ महान महिलाएं जो उनको डरा देती हैं कि डिलीवरी टाइम पे बहुत ज़्यादा पेन होता है, बच के रहना, दो सौ छह हड्डियाँ टूट जाती हैं, इस तरीके से डरा देती हैं। तो जो बेचारी जो जिनकी पहली डिलीवरी होती है वो तो वैसे ही डर जाती है, उनको तो वैसे ही स्ट्रेस होने लगता है कि पता नहीं क्या होगा मेरा, कैसे डिलीवरी होगी मेरी, तो इस चीज़ को लेके वो स्ट्रेस पालने लगती हैं। तो अगर लास्ट के महीने में आप स्ट्रेस लेंगी तो ऐसे में चांसेस बनेंगे कि बच्चा पॉटी शायद कर सकता है। इसलिए स्ट्रेस से आपको दूर रहना है। डिलीवरी में जो दर्द होगा हो जाएगा, घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जैसा आपको पीरियड के टाइम पे पेन होता है उससे थोड़ा सा ज़्यादा होता है, लेकिन ज़्यादा पेन आपको तभी होता है जब आपकी डिलीवरी होने वाली होती है, जब बच्चा बाहर आने वाला होता है। तो इसलिए घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, टेंशन लेने की बिल्कुल भी आपको ज़रूरत नहीं है। जो होगा डिलीवरी के टाइम हो जाएगा, आपका बेबी आपके पास आ जाएगा तो आप सारे दर्द सब कुछ भूल जाएंगी। इसके बाद इसका नेक्स्ट रीजन होता है कि घर में अगर बच्चे का वजन कम है तो इस केस में भी चांसेस होते हैं कि बच्चा पॉटी ना कर दे लास्ट टाइम पे। इसलिए अगर डॉक्टर ने बोला है कि आपके बच्चे का वजन कम है, सिजेरियन डिलीवरी करनी पड़ेगी, जो भी डॉक्टर इस केस में बोलता है आपको वही फॉलो करना चाहिए। आपके लिए डिलीवरी मैटर करती है या बच्चे की हेल्थ मैटर करती है? आप चाहते हैं ना कि बच्चा तंदुरुस्त तरीके से, हेल्दी तरीके से जन्म ले, तो इस सिचुएशन में डॉक्टर जैसा बोलते हैं आपको वैसे ही करना चाहिए। इसके बाद इसका नेक्स्ट रीजन होता है जैसे कि कई महिलाओं को नौवें महीने में लेबर पेन आ जाता है, वाटर लीकेज भी हो जाता है और वो टाइम पर हॉस्पिटल नहीं जाती हैं, घर में ही वेट करती रहती हैं। या फिर कई महिलाओं का क्या होता है कि वाटर लीकेज हो जाता है, लेबर पेन नहीं आता है, तो वो घर में बैठकर ही वेट करती रहती हैं कि मुझे तो अभी लेबर पेन आया ही नहीं, मैं क्यों जाऊं।
तो इस केस में फिर ऐसे चांसेस बन जाते हैं कि घर में बच्चा पॉटी कर सकता है, या फिर कई महिलाओं को बहुत तेज़ी से पेन आ रहे हैं, काफ़ी टाइम हो गया है और पेन बर्दाश्त वो कर रही हैं, घर में ही है, कि ऐसा नहीं हॉस्पिटल जाऊं और डॉक्टर सिजेरियन डिलीवरी ना कर दें। ऐसी होती है कई महिलाएं, मैंने देखी हुई हैं, इसलिए मैं आप सबको बता रही हूँ। तो जब भी आपको ऐसी चीज़ें दिखती हैं, डिलीवरी के सिम्टम दिखते हैं, तो आप बिना देरी किए हुए तुरंत हॉस्पिटल जाएं, क्योंकि बच्चा आने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है बाहर आने के लिए। अब आप उसको रोक के रखे हुए हैं तो अपनी जो एक्टिविटी है उसकी नेचुरल वाली, तो वो तो फिर करेगा ही, पॉटी भी करेगा और भी दिक्कत पैदा करेगा। इसलिए वो आने के लिए वेट कर रहा है बाहर, तो उसको जाओ हॉस्पिटल और लेके आओ, फालतू में वेट मत करो, ठीक है। तो जब भी डिलीवरी के सिम्टम दिखते हैं तुरंत हॉस्पिटल जाएं, आप खुद से डिलीवरी नहीं कर सकती, आपको डॉक्टर की जरूरत पड़ेगी पड़ेगी। अब इसके क्या सिम्टम होते हैं कि बच्चे ने पॉटी गर्भ में कर दी है और बच्चे ने गर्भ में शायद गंदा पानी पी लिया है। सबसे पहला तो इसका सिम्टम होता है कि जब आपको लेबर पेन आते हैं या डिस्चार्ज होने लगता है, आपका वाटर ब्रेक हो जाता है, पानी की थैली फट जाती है, तो मतलब डिस्चार्ज का जो रंग होगा वो एकदम ट्रांसपेरेंट ना हो के हरा हो या काला हो, तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपके बच्चे ने गर्भ में पॉटी कर दी है और पानी भी पी लिया है, मतलब वो गंदा पानी भी बच्चे ने पी लिया है। ऐसे केस में तुरंत हॉस्पिटल भागें। दूसरा सिम्टम होता है कि आपको जैसे कि पेन आ रहे हैं या नहीं भी आ रहे हैं और आपका 38 से 40 वीक के बीच में टाइम चल रहा है और बच्चे की मूवमेंट बिल्कुल से बंद हो गई है, बिल्कुल समझ में नहीं आ रही है आपको, तो ऐसे केस में भी आप तुरंत हॉस्पिटल जाएं। ये क्या होता है कि डिलीवरी का टाइम होता है और उस टाइम बच्चा पूरे तरीके से तैयार होता है बाहर आने के लिए। इसीलिए आप क्या करें कि जब बच्चे की मूवमेंट बंद हो जाए तो तुरंत हॉस्पिटल जाएं और केवल और केवल लेबर पेन के लिए डिलीवरी डेट तक ही वेट करें जो डॉक्टर ने आपको डिलीवरी डेट दी हुई है। अगर आप ज़्यादा वेट करती हैं, आपकी डिलीवरी डेट भी निकल गई है, तब भी आप वेट करती रहती हैं, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपकी सिजेरियन तो होगी ही होगी, साथ में बच्चे की हेल्थ पर भी फ़र्क पड़ सकता है, शायद बच्चा गर्भ में पॉटी कर दे और पी ले, तो इससे दोनों की हेल्थ पर फ़र्क पड़ता है। तो इन बातों का आप ध्यान रखें जिससे कि ऐसी कोई प्रॉब्लम आपके साथ हो ही ना। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा, आपको काफ़ी नॉलेज मिली होगी। तो इस वीडियो को एक लाइक करना तो बनता है और चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो घंटी है उसको भी क्लिक कर लें। आने वाली वीडियो का पता लगाना चाहते हैं ना, जब मैं कोई भी वीडियो डालूंगी तो आपके फ़ोन की घंटी भी बज जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ आप सबसे अब अगले वीडियो में। Bye bye, thank you so much.